हेलो स्टूडेंट्स, आज का क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि आज का क्लास आप अच्छे ढंग से देख लेते हैं ना तो 15 से 20 नंबर आपकी अपनी मुट्ठी में हो जाएगी। बट आप लोग को मैं देख रहा हूँ कि पूरा क्लास नहीं देखते हैं, कारण जो भी हो, मेरा बस यही कहना है कि पूरा क्लास देखिए, आपको एक तरह से रिवीजन हो जाएगी। आप लोग सभी ना कहीं ना कहीं कोई भी कोई इंस्टीट्यूट में आप सभी चीज़ पढ़ चुके हो, एक तरह से एक रिवीजन कोर्स भी है, क्रैश कोर्स मतलब रिवीजन कोर्स। तो इस रिवीजन कोर्स को आप पूरा बस देखिए। तो चलिए पंद्रह से बीस नंबर हम कैसे प्राप्त करेंगे, तो आज की क्लास को हम शुरू करते हैं। तो देखिए आज की क्लास में आपको क्या करना है कि ऑथर्स एंड their works, जितने ऑथर हैं यानी आपके बुक में जितने लेखक हैं और उनकी जो रचना है उनको आपको याद रखना है। तो मैं बारी बारी से सभी ऑथर्स और रचना, उनका डेट ऑफ बर्थ सभी मैं दे दिया हूं, तो आपको किताब देखने की जरूरत नहीं है, आप इस पूरा वीडियो को भी देखकर आप पंद्रह से बीस नंबर ला सकते हैं। लेकिन मैं जितना चीज़ कहूँ सबको आपको तोता की तरह याद करना ही होगा, ठीक है ना, कोई उपाय नहीं है। तो आप इसको थोड़ा अच्छे ढंग से देखिए और बार बार अगर इस वीडियो को अगर आप तीन चार बार देख भी लेंगे ना तो आपको अपने आप याद हो जाएगी, स्वतः याद हो जाएगी, रटने की जरूरत नहीं होगी। जैसे देखिए ये प्रोज सेक्शन से अभी हम लिए हैं, प्रोज सेक्शन से। प्रोज सेक्शन में पहला जो आपका चैप्टर है महात्मा गांधी जी का है। महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी का जन्म अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था, मृत्यु उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी और उनकी रचना है Indian civilization and culture. अब दूसरा जो आपका है वो है डॉक्टर जाकिर हुसैन। डॉक्टर जाकिर हुसैन जिनका जन्म अठारह सौ संतानवे में हुआ था, मृत्यु उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी और उनकी लिखी हुई जो रचना आपके बुक में है वो है Bharat is my home. तीसरा, तीसरा है मनोहर मालगांवकर, उन्नीस सौ तेरह में इनका जन्म हुआ था और दो हज़ार दस में इनकी मृत्यु हो गई थी। और ये आपको लिखे हैं ए पिंच ऑफ स्नफ, यानी ए पिंच ऑफ स्नफ के लेखक हैं मनोहर मालगांवकर, इंडियन राइटर हैं। अब आएंगे चौथा नंबर। चौथा नंबर में आपको याद रखना है मार्टिन लूथर किंग जूनियर का, जो अमेरिकन लेखक थे, जिनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और मृत्यु उन्नीस सौ अड़सठ में हुए थे। और इनकी जो आपके बुक में रचना है जो आपको पढ़ना था I have a dream, I hope आप लोग पढ़ लिए होंगे, बहुत ही अच्छा ये इनका स्पीच था I have a dream. पांचवा में आइए, पांचवा आपको याद रखना है बर्ट्रेंड रसेल, जिनका जन्म अठारह सौ बहत्तर में हुई थी और मृत्यु उन्नीस सौ दस में हुई थी। इनका जो लिखी हुई जो आपके प्रोज है idea that have help mankind, idea that have help mankind, इसको याद रखिएगा। छठा है शिंगा नोया, जो एक जापानीज राइटर थे, जिनका जन्म अठारह सौ तिरासी में है और मृत्यु उन्नीस सौ इकहत्तर में है। इसने आपके बुक में जो उनका जो प्रोज है वह है the artist. The artist एक जापानीज बॉय का कहानी है, शॉर्ट स्टोरी है और टैलेंटेड बॉय होता है, ठीक है, उसकी एक कहानी है जो आप लोग पढ़ चुके होंगे। और सातवां जो है जर्मन ग्रियर, जर्मन ग्रियर, जिनका जन्म उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुई, इनकी मृत्यु को ढंग से पता नहीं होने के कारण मैं डॉट डॉट कर दिया, किताब में भी नहीं है। तो ये आपके जो बुक में है चाइल्ड इज बॉर्न, यानी चाइल्ड इज बॉर्न की रचना जर्मन ग्रियर ने किए थे। आठवां है डोरोथी एल सायर्स, जिनका जन्म अठारह सौ तिरानवे में हुई थी, मृत्यु उन्नीस सौ संतानवे में। इन्होंने जो प्रोज लिखे थे how free is the press. नौवां है एच ई बेट्स, जिनका जन्म उन्नीस सौ पाँच में हुई थी और मृत्यु उन्नीस सौ चौहत्तर में। इनका जो प्रोज है the earth. दसवां पीयल्स एसबक, पीयल्स एसबक का जन्म अठारह सौ बिरानवे में, मृत्यु उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। इनका जो प्रोज हम लोग को पढ़ना था Indian through a traveller eyes. ग्यारहवां है एंटन चेखव, एंटन चेखव एक इंडियन राइटर हैं, जिनका जन्म अठारह सौ साठ में हुई थी, मृत्यु उन्नीस सौ चार में।
इनका जो एक, एक तरह से बोल सकते हैं कॉमेडी है, ए मैरिज प्रपोजल, बहुत ही अच्छा है, आप लोग इसको जरूर पढ़ लीजिएगा जो अभी तक नहीं पढ़े हैं। अब हम पोएट्री सेक्शन में आते हैं। पोएट्री सेक्शन में पहला जो पोएट है जॉन डन, 1572 में इनका जन्म हुआ था और मृत्यु 1631 में हुई थी। इनका जो पोएम है sweetest love I do not goe. दूसरा है वाल्ट व्हिटमैन, जिनका जन्म 1819 में, मृत्यु अठारह सौ बिरानवे में, और इनका जो पोएम है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। तीसरा याद रखना है W H Auden, W H Auden का जन्म 1907 में, मृत्यु 1973 में, और इनका जो पोएम है now the leaves are falling fast. चौथा है जॉन किट्स, इनका जो जन्म हुआ था सत्रह सौ पंचानवे में और मृत्यु 1821 में, और ये जो लिखे थे ऑड टू एडमंड, इनका पोएम है, ये बहुत ही कम उम्र यानी 26 साल के उम्र में ही इनकी मृत्यु हो गई थी। अब पांचवा है वाल्टर डिलामेयर, इनका जन्म अठारह सौ तिहत्तर में हुआ था, मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन में, और इनका पोएम का नाम है एन एपिटाफ। छठा है रूपर्ट ब्रुक, इनका जन्म अठारह सौ सतासी में, मृत्यु उन्नीस सौ पंद्रह में, और इनके पोएम का नाम है द सोल्जर। सातवां है टी एस इलियट, इनका जन्म अठारह सौ अठासी में, मृत्यु उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी, और इनके पोएम का नाम है मेकेबीटी द मिस्टी कैट। आठवां में आपको याद रखना है के के एन दारूवाला, ये एक इंडियन राइटर है, इनका जन्म उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था, मृत्यु का अभी तक पता नहीं चला है, और इनके जो पोएम है फायर ही में। नौवां डी एच लॉरेंस, इसमें आपको याद रखना इनका जन्म हुआ था अठारह सौ पचासी में, मृत्यु उन्नीस सौ तीस में हो गई थी, और इनका पोएम का नाम है स्नेक। और हमारे एक महान भारतीय कवित्री जिनका नाम था कमला दास, जिनका जन्म उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हुई थी और मृत्यु दो हज़ार नौ ईस्वी में हो गई। जो पोएम लिखी थी जो हम लोगों ने पढ़े हैं उस पोएम का नाम है माई ग्रैंड मदर हाउस। तो आपको ये जितने हम ऑथर उनके वर्क्स आज बताएं, अगर आप ये पूरा का पूरा याद कर लेते हैं ना, पंद्रह से बीस नंबर पक्का आपके मुट्ठी में। अब बताइए आपको आज का जो फैक्ट मैंने जो बताया, जो एक जगह संग्रहित करके आपको दिया है, तो आप अगर इसको अच्छे ढंग से यहाँ से अगर याद कर लेते हो या बुक से भी याद कर सकते हो, लेकिन यहाँ सभी चीज़ रखा हुआ है तो बुक देखोगे तो बहुत टाइम लगेगा, यहाँ आपको पाँच से छः मिनट में हो जाएगा। इसलिए आप अगर तीन चार बार इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको पूरा याद हो जाएगा और पंद्रह से बीस नंबर आपको आ सकती है। तो नेक्स्ट डे और कुछ राइटर हैं और उनके वर्क्स हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं दूंगा। तब तक आप इस क्लास को देखिए और भी क्लास मैंने जो प्रोवाइड किया उसको भी पूरा देख लीजिए, नंबर अच्छा लाना चाहते हैं तो, और अच्छा लगे तो इस क्लास को लाइक कर लीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने उन दोस्तों को भेजिए जो class 12th में है, उनके भी शेयर भी करिए। Thank you.